अच्छुतम केशवं रामनारायणं कृष्ण दामोधरं वासुदेवं हरिम श्रीधरं माधवं गोपिकावल लभं जाने की नायकं रामचंद्रं भजे कार्तिक मास महात्म और कथा सुनने वाले सभी भक्तों का आज की कथा में हार्दिक स्वागत है भगवान श्रीकृष्ण और श्रीमती राधर रानि की क्रिपा सदयव आप और आपके समस्त परिवार पर बनी रहे 11 नवंबर 2023 आज है शनिवार और आज है कार्तिक मास के क्रिश्न पक्ष की चतूर दसी थी जिसे नरप चतूर दसी कहा जाता है और आज आप सुनेंगे कार्तिक मास महात्म का 15 वाध्याए तो कार्तिक मास की अधिश्ठात्री देवी श्रीमती राधरानी का ध्यान करके आज की इस पावन और परम कल्याणकारी कता का श्रमण करते हैं तब राजा प्रिथु ने पूछा हे देवर्सी अब आप यह कहिए कि भगवान मिश्णू ने वहां जाकर क्या किया तथा जलंधर की इस्त्री का पतिवरत कैसे भ्रष्ट हुआ श्री नारत जी ने कहा जलंधर के नगर में जाकर भगवान मिश्णू ने उसकी पतिवरता इस्त्री ब्रिंदा का पतिवरत भंग करने का विचार किया वह उसके नगर में एक उध्यान में जाकर ठहर गए और रात में उसे स्वपन दिया वह उनकी माया और अद्बुत कार्य पध्यती थी और उनकी माया द्वारा जलंदर की इस्त्री पती व्रता ब्रिंदा ने रात में हैं स्वपन देखा कि उसका पती नगन होकर सिर पर तेल लगाए महिश पर चड़ा है वह काले रंग के फूलों की माला पहने हुए है तथा उसके चारों ओर हिंशक जीव हैं वह सिर मुंडाई हुए अंतकार में दक्षन दिशा की ओर जा रहा है उसने अपने नगर को समुदर में डूबा हुआ देखा और इस प्रकार के बहुत से भयानक सपने देखे फिर तु रजे पर गई, अटारी पर चड़ी, भूमी पर उतरी, मगर उसे कहीं पर भी शांती प्राप्त नहीं हुए फिर वह अपने दो सख्यों को साथ लेकर उपवन में गई, पर जंगल में निकल गई पर और वहां भी उसे चैन नहीं आया तब वन में उसने सिंगर के समान दो भयंकर राक्षसों को देखा जिससे वह अत्यंद ही भैभीत होकर वहां से भागने लगी उसी समय वहां उसने अपने सिश्यों सहित एक तपस्वी को देखा तो ब्रिंदा उसके पैरों को हाथ लगा कर उससे अपनी रक्षा के लिए प्रार्थना करने लगी मुनी ने अपनी एक ही हुंकार से उस समय उन दोनों राक्षसों को महां से भगा दिया ब्रिंदा को आश्चरी हुआ और वह भैसे मुक्त होकर मुनी को हाथ जोड़कर प्रणाम करने लगी और कृतज्यता का ग्याप तो बानर उड़कर आकाश में चले गए फिर वह जलंधर का सिर और धर लेकर मुनी के पास थोड़ी ही देर में वापस आ गए तब व्रिंदा अपने पती को मरा हुआ जानकर मुर्चित होकर धरती पर गिर पड़ी और अनेकों प्रकार के वचन कहकर दारुण विलाप करने लगी ततपस चात उसने मुनी जी से कहा हे कृपा निधे आप मेरे पती को जीवित करती जिए पती व्रता परायन दैत्य पत्नी ऐसा कहकर दुखी स्वासों को छोड़ती हुई मुनी के चरणों में गिर पड़ी तब मुनिश्वर ने कहा यह सिवजी द्वारा युद्ध म मारा किया है अतहया जीवित नहीं हो सकता क्योंकि जिसे भगवान शंकर मार देते हैं वह कभी जीवित नहीं हो सकता परन्तु शरणागत की रक्षा करना सनातन धर्म है अतह कृपा करके मैं इसे जला देता हूँ श्री नारद जी कहते हैं कि वह मुनी साक्शात विष्णु जी थे, जिनोंने यह सब माया फैलाई थी, वह व्रिंदा के पती को जीवित करके अंतर्ध्यान हो गय, जलंधर ने उटकर व्रिंदा का आलिंगन किया और उसका मुख्षुमा, व्रिंदा भी पती को जीवित पति हुई बोली हे परिस्त्री से गमन करने वाली विश्णू तुम्हारे शील को धिकार है मैंने जान लिया है कि वह मायावी तपस्वी तुम ही थे ऐसा कहकर कृद्ध होकर पतिव्रता व्रिंदा ने अपने तेज को प्रकट करते हुए शाप दिया जो तुमने अपनी माया से दो राक्षस मुझको दिखाए थे वही दोनों राक्षस किसी समय तुम्हारे भी इस्त्री का हरण करेंगे और उसके विरह में दुखी होकर तुम बानरों की सहायता से वन्मे भ्रमण करोगे और वह सरवेश्वर जो इस समय तुम्हारा शिष्य बना हुआ है वह वहाँ जी के शरीर में चला गया और आकाश में जैजैकार होने लगी पतिवरत धर्म के प्रभाव से ब्रिंदा ने मुप्ति प्राप्त की ओम क्लीम कृष्णाय नमा कार्थिक मास महत्म का पंद्रहवा अध्याय समाप्थ हुआ और इसके आगे का व्रितांत आप कल की कथा में सुनेंगे कार्थिक मास की कहानी दीपावली के पांच दिनों के उत्सव में धंतेरस के बाद नरक चतुरदशी मनाई जाती है इस दिन को चोटी दीपावली कहा जाता है और रूप 14 काली 14 के नाम से भी जाना जाता है इस दिन यम की पूजा की जाती है भगवान कृष्ण की पूजा की जाती है माकाली की पूजा होती है और दक्षिन भारत में वामन पूजा का भी प्रचलन है शास्त्रों के अनुसार इस दिन सुर्योदे से पहले उठना चाहिए उठकर तेल और उप्टन लगाकर भली भातिशनान करना चाहिए नरक चतुरदशी के शनान का श दुख में ही बीटता है और वे मलिन तथा द्रिद्र रहते हैं इस दिन स्नान इत्यादी से निवरित होकर यम्राज का तरपन करके तीन अंजली जल अर्पित करने का विधान है और इस दिन यम्राज के निमित दीपदान भी किया जाता है अच्छा दीपक जलाने का विधान ह कारण ये बताया जाता है कि इन ही तीन दिनों में भगवान वामन ने राजा बली की प्रिथवी को नाप था भगवान वामन ने तीन पगों में संपुण प्रिथवी तथा बली के शरीर को नाप लिया था इसलिए त्रयोदशी चतुरदशी तथा अमावश्य को लोग यम के पहली कथा के अनुसार नरकासुर को भौमासुर भी कहा जाता है कृष्ण अपनी आठों पत्नियों के साथ सुख पुर्वक द्वार्का में रह रहे थे एक दिन स्वर्ग लोग के राजा देवराज इंद्र ने आकर उनसे प्रात्ना की हे कृष्ण प्राग जोतिस्पुर के द्यत्यराज भौमासुर के अत्याचार से देवतागण त्राहित्राहि कर रहे हैं कृरूर भौमासुर ने वरुन का छत्र अदिति के कुंडल और देवताओं की मनी झीनली है और वह तिल्डो की विज़ई हो गया है इंद्र ने कहा भौमासुर ने प्रित्वी के कई करन करके उन्हें अपने यहां बंदी ग्रही में डाल रखा है क्रिप्या हमें बचाईए प्रभू इंद्र की प्रात्ना सुनकर क्रिष्ण अपनी प्रिय पत्नी सत्य भामा को साथ लेकर गरुड पर सवार होकर प्राग जोतिश्पुर पहुंचे वहां पहुंचकर भगवान कृष्ण ने अपनी पत्नी सत्य भामा की सहाईता से सबसे पहले मुर्दैत्य सहित मुर के छे पुत्रों ताम्र अन्तरिक्ष श्रवण विभावसू नभश्वान और अरुन का संगहार किया मुर्दैत्य का वद्ध हो जाने का समाचार सुनकर भौमा सुर अपने अनेकों स सेना को साथ लेकर युद्ध के लिए निकल पड़ा भॉमा सुर को स्त्री के हाथों मरने का श्राप था इसलिए भगवान श्रीकृष्ण ने अपनी पत्नी सत्यभामा को सार्थी बनाया और घोर युद्ध के बाद अंत में श्रीकृष्ण ने सत्यभामा की सहायता से उसका बद कर डाला इस प्रकार भॉमा सुर को मार कर भगवान श्रीकृष्ण ने उसके पुत्र भगदत्त को अभैदान देकर उसे प्राग जोतिशपुर का राजा बनाया भगदत्त कौरवो की ओर से महाभारत का युद्ध लड़ता है और जिस दिन भगवान श्रीकृष्ण बद किया था अर्थात नरका सुर कणा वद किया था उसी दिन कार्थिक मास के ख्रिष्ण पक्ष्ट की चतुर दशी दी थी थी इसलिए उसे नरक चतुर दशी भी कहा जाता है इस दिन भगवान स्रिक्रिष्ण ने नरका सुर अर्थात भौमा सुर का वद किया था और उसकी कैद से लगबग 16,000 महिलाओं को मुक्त कराये था इसी खुशी के कारण दीप जलाकर उत्सों मनाये जाता है और नरक चतुर्दशी की एक और कथा है जिसके अनुसार इस दिन दक्षिन भारत में वामन पूजा का भी प्रशलन है कहा जाता है कि इस दिन राजा बली अर्थात महा बली को भगवान विश्णू ने वामन अवतार में हर साल उनके यहां पूँचने का आशिरवाद दिया था इसी कारण से वामन पूजा की जाती है असुर राज बली बोले हे भगवन आपने कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदिशी से लेकर अमावश्या तक की अवधी में मेरी संपुण पृत्वी नापली है इसलिए जो व्यक्ति मेरे राजे में चतुर दशी के दिन यमराज के निमित दीबदान करेगा उसे यम यातना नहीं होनी चाहिए और जो व्यक्ति इन तीन दिनों में दीपावली का पर्व मनाए उनके घर को लक्ष्मी जी कभी न छोड़े ऐसा वर्दान देजिए ये प्रार्तना सुनकर भगवान वामन बोले हे राजन ऐसा ही होगा तथास्तु भगवान वामन द्वारा राजा बली को दिये इस वर्दान के बाद से ही नरक चतुरदशी के दिन यमराज के निमित दिवरत पूजन और दीबदान का प्रचलन प्रारंभ हुआ नरक चतुरदशी की तीसरी पौरानी कथा के अनुसार रंती देव नामक एक धर्मात्मा राजा थे उन्होंने अंजाने में भी कोई पाप नहीं किया था फिर भी जब मृत्यू का समय आया तो यमदूत उन्हें नरक ले जाने के लिए आधम के राजा ने कहा कि आप मुझे पर क्रिपा करें और बताएं कि मेरे किस अपराद के कारण मुझे नरक जाना पड़ रहा है ये सुनकर यमदूत ने कहा कि हे राजन एक बार आपके द्वार से एक ब्रामभर भूखा लोट गया था ये उसी पाप कर्म का फल है ये सुनकर कारी कहानी सुना कर उनसे इस पाप से मुझे का उपाय पूछा तब रिशी ने उन्हें बताया कि कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की चतुर दशी का ब्रत करें और ब्रामभरों को भोजन करवा कर उनके प्रती हुए अपने अपराधों के लिए शमायाशना करें राजा ने कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की चतुर दशी तीथी को व्रत का प्रजलन है और शाम के समय संध्याकाल में यम के निमित्त दीपदान भी किया जाता है नरक चतुर दशी के दिन अभ्यंग श्नान की परंपरा है मान्यता है कि इससे नरक से मुक्ति मिल जाती है और स्वर् दियों से बना हुआ उप्टन लगाना चाहिए अपा मार्ग अर्थात चिड़्चिड़ा के पत्ते डालकर श्नान करना चाहिए और फिर भगवान स्रीक्रिष्ण और भगवान स्री हर विष्ण के दर्शन करने चाहिए ऐसा करने से पाप समाप्ध हो जाते हैं और संध्र भी बढ़ता है साथ में दिर्खायू का वर्दान भी मिलता है नरक्ष तुर्दशी की तीन पौराणी कथाएं आज आपने सुनी अब आप सुनेंगे विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ ओम विष्वंबिष्वर वचटकारो भूतभव्य भवत्रभू भूतुकृत भूतब्रिद्भावो भूतात्मा भूतवाहन पूतात्मा पर्मात्माच मुपतानाम परमागती अव्ययः पुर्शा साक्षी शेत्रग्यो अक्षर एवचा योगो योग विदामनेता अनादी निधनो धाता विधाता धात औरुत्तमह अप्रमेयो रिशिकेश पद्मनाभो अमर प्रभु विश्वकर्मा मनुस्त्वस्थ अस्थव विरोधुव अग्राह्या साश्वता हक्रिश्नो रोहिताक्षअ प्रतर्दन प्रभुतस्त्रिककुबधाम पवित्रम्मं गल इशानह प्राण दह प्राणू जेश्ठा श्रेष्ट प्रजापती हिरन्य गर्भो भूगर्भो माधवो मदु सूधन एश्वरो विक्रमी धन्वी मेधावी विक्रम हक्रमा अनुत्तम ओदुराधर्श अकृतग्या अकृति रात्म मान सुरेश शरनम शर्म विश्वरेता प्रजाभव अह संवत्सरो व्याल प्रत्यय सर्वदर्षन अजसर्वे स्वरसिध सिध्धे सर्वादिर्चुत व्रिशाक पिरमेयात्मा सर्वयोग विनीश्रित वसुर्वसुमना सत्य समात्मा सम्मितासमा अमोग पुंडरी काक्षो व्रिशकरमा अवरिशाकृति रुद् प्राजिश्रुर्भोज नम्भोगता सहिस्रुल जगदातिच अनगोविज्यो जेता विश्वयो निह पुनर्वसु उपेंद्रो वामन प्रांशुर मोखा सुचरुर्जिता अतिंद्रह संग्रह सर्गो धृतात्मा अनिय मोयमा वेद्यो वैद्य सदायोगी वीरहा माधव अतिंद्रियो महमायो महुत्साहो महबलह मह बुधिर महावीर्यो महाशक्तिर महाध्युटि अनिर्देश्यवपूश्रिमानमेई आत्मा महादृत्रिक महिश्वासु महिभरता श्रीनिवास सतामगति अनिरुद्द सुरानदो SEN विन झगो विन्दामपति मरीचिर दमनो ह सपर्णु भुजुकुत्तमा हिरण्यनाभ सुतपा पद्मनाभ प्रजापती अमृत्यु सर्व दिक्सिंह संधाता संधिमानस्थिर अजोदूर्मर्षड शास्ता विश्रुतात्मा असुरारिहा गुरुडगुर्त मोधामा सत्य सत्य पराक्रमा निमिशो अनिमिशो श्रग वी वाचश्पती रुदारधी अग्रनित ग्रामनी श्रीमा न्यायो नेता समीरण सहस्त्रमुर्धा विश्वात्मा सहस्त्राक्षा सहस्त्रपात आवर्तनोनी वृत्तात्मा सम्रिता संप्रमर्दन अहसं वर्तको वहनिर निलोधर निधरह सुप्रसादह प्रसन्नात्मा बिश्वधरिक विशुभुग विभु सथकरता सथकरता सथक्रिता साधु जहनुरना रायनो नर असंखिययों अप्रमियात्मा विशिष्ट सिष्ट क्रिच्छुवी सिध्धार्ता सिधसंकल्प शिधिदा सिध्धिसादन है वरिशाही विश्भो विश्णूर प्रदापन रिधस पस्टाक्षरो मंत्रस चंद्रान्शुर्भास कर दूती ही अम्रितान्शुद्भवो भानू शश्विंदू सुरेश्वरा अशधम जगता सेतु सत्यधर्म पराक्रमा भूत्भव्य भवन्नात पवन पावनो नला काम हा काम कृतकान्त काम और छव अव्यक्त रूपस्च सहस्त्रजीत नंत जिते इष्टो अविसिष्ट सिष्टेष्ट सिखंडी नःसो व्रिश प्रोध्यक्रोद्क्रोदकर्त अविश्व भाहूर महिधरः अच्चुत प्रतित प्राण doit-वास वानु 55 अपाम्नि धिर्धेष्टानं प्रमत्तह प्रतिष्टिता, सकंद सकंद धरोधूर्यो बर्दोवायु वाहन, वासुदेवो ब्रिहत्भानु रादिदेवः पुरंदर, अशोकस्तार अनस्तार, शूरसोर इर्जनेश्वर, अनुकूलह शतावर्त पद्मी पद्मनि भेक्ष पद्मनाभो अर्विंदाक्ष पद्मगर्भ शरीर भित, महर्धिरित दोवरिध्धात्मा महाक्षो गरुडद्वज, अतुलह शर भोभीमो समयक्जो हविरहरी, सर्वलक्षन लक्षन्यो लक्ष्मिवान समितिन जय, विक्षरो रोहितो मार्गो हेतूर्दा मोदरस, पुष्ट असुभेक्षन, रामो विरामो विर्जो मार्गो नेयो नेयो नेया, वीर शक्तिमताम्ज्रेष्टो धर्मो धर्मविधुत्तम, व्यकुंठ, पुर्ष, प्राणद, प्रणवः प्रितु, इरण्यगर्भ, शत्रुग्ण, व्याप्तो वायुरुधोक्षज, रितु, सुदर्ष, नहकाल, पर्मेष्ठी, परिग्रह, उग्रह, सम्वत्सरो दक्षो, विश्रामो, विश्वदक्षिन, विस्तारस्थावरस्थानु, प्रमाणवी, जमव्ययं, आर्थो, अनर्थो, महाकोषो, महाभोगो, महाधन, अनिर्विन्न, यज्जयो, महीज़्यस्च, क्टूसत्रम, सतामगति, सर्वदर्शेवि मुक्तात्मा, सर्वज्वग्यो ज्यान, मुत्तमं, सुवरता, सुमख सुष्म, सुघोसा, सुखदा सुरिता, मनोहरोजित्करोधो, वीरबाखो, विदारण, स्वापनह, स्ववसोव्यापी ने, क आत्मानेक कर्मकृत बत्सरोवसलोवसी रत्नगर्भो धनेश्वरह। आत्मानेक कर्मकृत बत्सरोवसी रत्नगर्भो धनेश्वरह। आत्मानेक कर्मकृत बत्सरोवसी रत्नगर्भो धनेश्वरह। श्रीनिती श्रीविभावन श्रीधर श्रीकर श्रेया श्रीमान लोकतरयाश्रेया। प्रम्ह भन्यो ब्रम्ह कृत्प्रम्ह ब्रम्ह भंविवार्धन प्रिया महाक्रमू, महाकर्मा, महातेजा, महुरग, महाकरतुरु, महायज्वा, महायक्जो, महाहवी, स्तव्यस्तव, प्रियस्तोत्रम, स्तुतीष्तोतारणप्रिय, पुर्ण, पुरैता, पुन्य, पुन्यकिरतिर्य नामय, मनुजव, स्तिर्थकरू, वसुरेता, वसुप्रद, वस वासुदेव वसुर्वसु मनाहवी सद्गती सत्केर्ती सत्ता सत्भूती सत्परायन शूरसेनो यदुस्रेष्ट सन्निवास सुयामुन भूतावासु वासुदेव सर्वासु निलियो अनल दर्पहा दर्पदो दृप्तो दूठरो था अपराजित विश्वमूर्तिर वरागश चन्दनांग दी वीरह विश्म शुन्यो घृता सीर चलस चलह अमानीमान दोमान्यो लोकस्वामी तीलो कद्रिक सुमेधा मेतजो धन्य सत्यमेधा धराधर तेजोवरिश द्वितिधर शर्वशस्त्र भृतामवर प्रग्रहो निक्रहो व्यगरो नयकश्रिंगो चतुर मूर्टिस चतुर बाहुस चतुर व्युःस चतुर गती चतुर आत्मा चतुर भावस चतुर वेद विदे कपात समावर्तो अनिवर्तात्मा दूर्जयो दुरती क्रमा दूरलभो दुर्गमो दुर्गो दुरावासो दुरारिहा शुभांगो लोक सारंग शुतंतु उद्भव सुन्दर सुन्दो रत्ननाभ सुलोचन अरको वाजसना श्रिंगी जयंत सर्व विज्याई सुवरण विंदू रक्षोभ्य सर्वभागी इश्वरेश्वर महाहरदो महागर्तो महाभूतो महानिधि कुमुदह कुंदर कुंद परजन्य पावनो निला अमरिताशो अम्रित वपु, सर्वग्या, सर्वतो मुख, सुलभ, सुव्रत, सिद्ध, शत्रुजी, छत्रुतापन, न्यग्रोधो, दुम्बरो, अस्वस्त, स्चानुरांध्र निशूदन, सहस्त्रार्ची, सप्त जीव, सप्तेधा, सप्त वाहन, अमुर्धिरणगो, अचिंत्यो, भै क्रिद भैनासन, अनुर्ब्रिहत क्रिशास्थूलो, गुल्ब्रिणिर, गुलोमहान, अध्रित, स्वध्रित, स्वास्य, प्राग्वंशो, वन्षवर्धन, भारभृतिकतितो योगी, योगी, ससर्वकामद, आश्रम, श्रमन, छाम, सुपरणो, वायु वाहन, धनुर्ध धनुर्वेदो, दंडोदम, इतादमा, अपराजिता, सर्वसहू, नियंता, अनियमोयमा, सत्ववानसात्विक, सत्य, सत्य, धर्म, परायन, अभी प्रयाय, प्रियार होर्ह, प्रियक्रीत, पिल्ति वर्धन, विहाय सगतेर्जोति, सुरुचिर, हुद, भुग्विभू, रविर्विलोचना, सुर्य, सविता, रविलोचना, अनन्तोहुत, भुग्वोग्ता, सुखदो, नैक, जोग्रज, अनिर्विन्न, सदामर्शी, लोकाधेष्ठा, अनमद्भुत, सनात सनातंतमा, कपिला, कपिरप्यय, स्वस्तिद, स्वस्ति, स्वस्ति, भुग, स्वस्त अनन्त्रूपो अनन्तस्रिर जित्मन्यूर भयापह चत्रष्टो गभिरात्मा विदिचो व्यादिशोदिश अनादीर भूर्भु ओलक्ष्मी स्वीरो रुजिरांगद जन नो जन जन मादिर भीमो भीम पराक्रमा आधार नीले योधाता पुस्पहास प्रजागर प्रान निलया प्राण भृत प्रान जीवना तत्वम तत्व विदे कात्मा जन्मे मृत्यो जरातिग difूर्गो अस्वा श्यग्यापतिर्य ज्वय यांग यज्यवाहन। और अब आप सुनेंगे श्री तुलसी चाली सा श्री तुलसी महरानी करू विनै सिरनाय जो मम हो संकट विकट दीजे मात नशाय नमो नमो तुलसी महरानी महीमा अमितन जाय बखानी दियो विष्ण तुमको सन माना जग में चायो सुयस महाना विष्ण प्रिया जय जयति भवानी तिहूं लोक की हो सुख खानी भगवत पूजा करे जो कोई बिना तुम्हारे सफल न होई जिन घर तव नहीं हो या निवासा उस घर कर ही विष्ण नहीं बासा करे सदा जो तव नित सुमिरन तेही के काज हो या सब पूरन कार्तिक मास महात्म तुम्हारा ताको जानत सब संसारा तव पूजन जो करे कुवारी पावे सुंदर वर्श कुमारी करे जो पूजा नित प्रतिनारी सुख संपति से होय सुखारी बृद्धा नारी करे जो पूजन मिले भक्ति होवे पुल कितमन श्रद्धा से पूजे जो कोई भवनिदि से तर जावे सोई कथा भागवत यग्य करावे तुम बिर नहीं सफलता पावे चायो तब प्रताप जग भारी ध्यावत तुमें सकल चित धारी तुमी मात यंत्रं तंत्रन में सकल काज सिद्धी होवे छण में औश धिरूप आप हो माता सब जग में तव यश विख्याता देवरिशीमुनी और तप धारी करत सदा तव जै जै कारी वेद पुरानन तव यश गाया महिमा अगम पार नहीं पाया नमो नमो जै जै सुख कारनी नमो नमो जै दुख निवारनी नमो नमो सुख संपति देनी नमो नमो अग काटन चेनी नमो नमो भक्तन दुख हरनी नमो नमो दुष्टन मद चेनी नमो नमो भव पार उतारनी, नमो नमो परलोक सुधारनी, नमो नमो निज भक्त उबारनी, नमो नमो जन काज सवारनी, नमो नमो जै कुमति नशावनी, नमो नमो सब सुख उपजावनी जयती जयती जय तुलसी माई ध्याउं तुमको शीष नवाई निजजन जानी मोही अपनाओ बिगडे कारज आप बनाओ करूं बिने मैं मात तुमारी पूरण आशा करहू हमारी शरण चरण कर जोरी मनाऊं निशदिन तेरे ही गुडगाउं करहूं मात अब मोपर दाया निर्मल होए सकल ममकाया मांगूं मात यही बर दीजे सकल मनोरत पूरण कीजे जानू नहीं कचुनेम अचारा छमहूं मात अपराद हमारा बारह मास करे जो पूजा ता सम जग में और नहीं दूजा प्रथमही गंगा जल मंगवावे फिर सुन्दर शनान करावे चंदन अक्षत पुष्प चढ़ावे धूप दीप नैवेद्य लगावे करे आच मन गंगा जल से ध्यान करे रिदै निर्मल से पाठ करे फिर चालीसा की अस्तुति करे मात तुलसा की यह विधि पूजा करे हमेशा ताके तन नहीं रहे कलेशा करे मास कार्तिक का साधन सोवे नित पवित्र हुई जाही है यह कथा महा सुखदाई पढ़े सुने सो भवतर जाई यह श्री तुलसी चालीसा पाठ करे जो कोई गोविंद सो फल पावही जो मन इच्छा होई तुलसी चालीसा संपूड और अब आप सुनेंगे तुलसी महरानी की आर्थी तुलसी महरानी नमो नमो हरी की पत्रानी नमो नमो धन्य तुलसी पूरण तप की नो शालिग रामे की बनी पत्रानी नमो नमो तुलसी महरानी नमो नमो हरी की पत्रानी नमो नमो जाके पत्र मंजरी को मले श्रीपती कमले चरण लपटानी नमो नमो हरी की पत्रानी नमो नमो तुलसी महरानी नमो नमो धूपदीपने वेद्य आरती धूपदीपने वेद्य आरती पुश्पन की वरसा बरसानी नमो नमो हरी की पत्रानी नमो नमो तुलसा महरानी नमो नमो चपन भोग छत्ति सोव्यंजन बिन तुलसा हरी एक नमानी नमो नमो तुलसी महरानी नमो नमो हरी की पत्रानी नमो नमो सभी सखी मैया तेरो यशे गावे भक्ति दाने दीजे महरानी नमो नमो तुलसा महरानी नमो नमो हरी की पत्रानी नमो नमो प्रेम से बोलिये तुलसी महिया की जै कार्तिक के ठाकुर राईदा मोदर की जै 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 श्री कृष्णा जै श्री राथे दोस्तों दीपा वली पर मालक्षमी की पूजा किस प्रकार से करें धन वर्षा पोटली किस प्रकार से बनाएं इसकी जानकारी आपको आने वाली वीडियो में मिलने वाली है तो चैनल से जुड़े रहे ताकि सारे जानकारी आपक किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए इससे यह होगा कि इस चैनल पर जो भी नए वीडियो अप्लोड होंगी उनकी नोडिफिकेशन आपको सही सिमर पर प्राप्त होगी मिलती मैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए जै श्री राधे